Gyan-The Treasure में आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि बगुलामुखी यंत्र क्या होता है। देखिए, मनुष्य जीवन में अनेक प्रकार के संकट आते रहते हैं और परेशान व्यक्ति उनसे मुक्त होने का उपाय खोजता रहता है। जब आपको कोई मार्ग नहीं सूझ रहा हो तो बस एक बार अपने जीवन में माता बगुलामुखी की साधना अवश्य करें। ये इतना चमत्कारी साधना है कि आज तक जिसने भी की है कभी निराश नहीं हुआ है और ये हर समस्याओं का निदान है। माता बगुलामुखी को कलयुग में बहुत शक्तिशाली देवी के रूप में जाना जाता है, जिनकी कृपा से कार्यों में आने वाली सारी विघ्न बाधाएं दूर हो जाती है, आपके संकट टल जाते हैं तथा साहस, पराक्रम आदि की प्राप्ति होती है। बगुलामुखी यंत्र का प्रयोग माँ बगुलामुखी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए किया जाता है तथा आज भी अनेक जातकों को श्री बगुलामुखी यंत्र के विधिवत प्रयोग से विभिन्न प्रकार की मनोकामनाएं सिद्ध होती हैं, क्योंकि बगुलामुखी साधना भारत की प्राचीनतम 10 महाविद्याओं में से एक है और कलयुग में तो इसका प्रभाव पग पग पे देख सकते हैं। शत्रुओं पर हावी होने और उनका मान मर्दन करने तथा हारते मुकदमों में सफलता पाने के लिए समस्त प्रकार से उन्नति के लिए बगुलामुखी यंत्र को श्रेष्ठ माना जाता है। यह यंत्र जिस हाथ में बंधा होता है उस पर किया गया तांत्रिक प्रभाव ही निष्फल हो जाता है। आपके सारे कार्य बनते चले जाएंगे, कोई भी कार्य हो। अभी हम आपको अगले वीडियो में बगुलामुखी मंदिर जहाँ पे स्थित है उसके बारे में हम आपको बताएंगे। तो धन्यवाद। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब करें और अपने कमेंट दीजिए। धन्यवाद।